Hello students, next आ गया अपना question number fifth exercise 3.2 के लिए। सेम क्वेश्चन है, सेम कंसेप्ट है। देखो क्या दे रखा है, टेंथ जून 1948 को जो है वो थर्सडे है भैया, क्या है, थर्सडे है उस दिन। ओके चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अपन को कहाँ तक पहुँचना है, हम अपन को पहुँचना है 1969 तक, ठीक है। सबसे पहले 1948 जो है ना उसको पूरा कवर करो। कैसे कवर करेंगे बताता हूँ, बताता हूँ अभी बताता हूँ। हमें शुरुआत कहाँ से करनी है सर, जून से शुरुआत करनी है, ठीक है भाई कर लेते हैं। जून हो गया, जुलाई हो गया, अगस्त हो गया, सितंबर हो गया, अक्टूबर हो गया, नवंबर हो गया और दिसंबर आ गया, ठीक है। जून के अंदर कितने डेज होते हैं सर, 30 होते हैं इसके अंदर, ठीक है। अब 30 में से हमें कितने हटाने हैं सर, 10 हटा दो, टेंथ जून तक का जो मामला है वो हटा दो, 10 जून तक हटा दो, उसके बाद बचे हुए वो ले लो। सर 30 में से 10 जाएगा कितना बचेगा सर, 20 डेज बचेंगे। जुलाई में 31 होते हैं, फिर 31 होते हैं, फिर 30 होते हैं, फिर 31 होते हैं, फिर 30 होते हैं, फिर 31 होते हैं। बताओ ये वाली कलाकारी समझ में आ गई है सबको, कोई डाउट किसी को भी नहीं है? चलिए आगे बढ़ते हैं। आ, ये अपने पकड़ लिया कि भाई 10 जून को थर्सडे था, तो 10th वाले हिस्से को हटा दो आप, ठीक है। उसके आगे से काउंट करो 11 से, है ना, 11 से लेके 30 तक पहुँचना, 20 हो गए आपके पास। अब आप इनको ऑड डेज में कन्वर्ट कर दो। ऑड डेज, ऑड डेज में कैसे कन्वर्ट करते हैं, 20 को डिवाइड करो 7 से, 7 से डिवाइड करोगे इस तरीके से, है ना, 7 को 20 से किया, 7 टू ज़ा 14, कितना बचा, जो रिमाइंडर बचा वो आपके ऑड डेज है, तो रिमाइंडर, रिमाइंडर जो बचा वो 6 बचा हमारे पास। यहाँ पे रिमाइंडर 3 बचेगा, आप डिवाइड कर लेना 7 से, फिर 3 बचेगा, फिर 2 बचेगा, फिर 3 बचेगा, फिर 2 बचेगा, फिर 3 बचेगा। इनका मैं क्या कर देता हूँ, सम कर देता हूँ, ठीक है सर बिल्कुल कर देते हैं, करो। कितना हो गया, 6 और 3 3 6, 6 6 12, 13 14, 14 और 7 कितना हो गया, 17 हो गया, 17 और 20 22 हो गया। इसको डिवाइड करेंगे 7 से, वापस काउंट कर लो एक बार भले, 6 3 कितना हो गया ये, 6 6 12 हो गया, 12 और 3 कितना हो जाएगा, 15 हो जाएगा, 15 16 17 18 19 20 21 22। इसको 7 से डिवाइड करेंगे, 7 3 ज़ा 21 होता है, रिमाइंडर कितना बचेगा, 1 बचेगा, तो 1 ऑड डे, 1 ऑड डे। ठीक है सर, ये वाली बात भी समझ में आ गई, आ गई, आ गई। चलिए इस पे अपन कॉलम बना देते हैं एक। हाँ भाई आगे बढ़े, अब आते हैं नेक्स्ट पे। अब देखो नेक्स्ट क्या कह रहा है, टेन जून के बाद से अपन 1948 कवर कर लिया। अब अपन को कहां से चलना है, 1949 से चलना है, 1968 तक चलेंगे साहब। कहां तक चलेंगे, 68 तक चलेंगे। 49 भी काउंट करना है आपको और 68 भी काउंट करना है, तो थोड़ा सा इसको आप दिमाग में करना। अब क्या करेंगे कि सर इसमें इसको माइनस कर दो, हाँ यार कर सकते हो, लेकिन माइनस करने के बाद एक आपको ऐड करना पड़ेगा, समझ रहे हो। 18 9 19 ईयर है, तो इसको आप क्या मानोगे, आप 20 ईयर्स मानोगे आप इसको। सर कैसे 20 कैसे, अरे यार सुनो देखो 49 और 50 दो टू इयर्स तो ये हो गए, 50 के बाद आप काउंट करो 50 से 60 जाना है तो 10 ईयर ये हो गए, 60 से 68 जाना है 18 ईयर ये हो गए, और दो ईयर जो पहले के छूटे तो 20 ईयर हो गए, ऐसे है ना। तो माइनस करने वाले फंडे चलोगे तो उसमें एक प्लस कर दिया करो, है ना, तो उसमें क्या माइनस में फिर एक साल कम हो जाता है ऐसे। चलिए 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 चलिए, ओके सर ओके, यहां तक तो आ गए हैं हम। क्या करना है भाई, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, बिल्कुल टाइम नहीं लगाएगा कोई भी बच्चा। हाँ भाई ट्वेंटी ईयर्स हो गए। आप ट्वेंटी ईयर के अंदर क्या करें, फोर से डिवाइड करते हैं। हाँ सर बिल्कुल। अब आप थोड़ी सी कलाकारी का ध्यान रखना। कैसे कलाकारी सर, ट्वेंटी ईयर्स है, ठीक है सर। अब इसमें लीप ईयर और आपको जनरल ईयर निकालना है। अब आप थोड़ा सा मैं आपको कंफ्यूजन सा क्रिएट करूंगा आपके लिए, ठीक है, तो उसको आप समझना कैसे। फोर्टी नाइन है आपके पास, नाइनटीन फोर्टी नाइन है हमारे पास, ठीक है सर। Nineteen fifty, nineteen fifty one, nineteen fifty two, nineteen fifty three, nineteen fifty four, nineteen fifty five, forty nine, fifty, fifty one, fifty two, fifty three, fifty four, fifty five, fifty six, fifty seven, fifty eight, fifty nine और सिक्सटी। जो आपको कुछ समझाना चाह रहा हूं अभी बताता हूँ ना। Nineteen sixty one, nineteen sixty two, nineteen sixty three, nineteen sixty four, nineteen sixty five, nineteen sixty six, sixty seven, nineteen sixty eight. अब मेरी बात समझना आप एक बार, है ना। एक मिनट एक मिनट, ऑल ब्लैक ले लेते हैं यार। हाँ अब देखो फोर्टी नाइन के जो लास्ट दो है उनको डिवाइड करके देखोगे तो क्या निकल के आएगा, ये क्या निकल कर आएगा, ये लीप ईयर है जनरल ईयर है, जल्दी बताओ जल्दी बताओ। फोर से डिवाइड करेंगे, फोर से डिवाइड हो रहा नहीं हो रहा सर, ये तो जनरल ईयर है। फोर से डिवाइड करो इसको, फोर से डिवाइड करो फिफ्टी को, हो जाएगा पूरा पूरा डिवाइड। फोर वन सा फोर नहीं होगा, नहीं होगा, जनरल ईयर है। फिफ्टी वन को डिवाइड करो, जनरल ईयर है। फिफ्टी टू को डिवाइड करो, सर ये लीप ईयर है। फिफ्टी थ्री को डिवाइड करो, फिर जनरल होगा, फिर जनरल होगा, फिर जनरल होगा, फिर लीप होगा, फिर जनरल होगा, जनरल होगा, जनरल होगा, फिर आपके पास क्या हो जाएगा, ये लीप हो जाएगा। समझ लो तीन तीन का गैप होता है, लीप हो गया, फिर जनरल होगा, जनरल होगा, जनरल होगा और फिर लीप आ जाएगा, फिर जनरल होगा, जनरल होगा, जनरल होगा और फिर लीप आ जाएगा। ठीक है सर। अब आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पर तो जो वैल्यूज है वो कैसे निकल कर आएंगे, देखो लीप कितने हो गए, one two three four five. Sir five निकल के आ रहा है, ये तो अपन इसको डिवाइड करके पता कर लेते हैं। सर ये तो हम इसको फोर से डिवाइड करके पता कर लेते हैं, लेकिन मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूं कि अगर ये 1968 की बजाय कुछ आगे वैल्यू होती, 1968 के आगे वैल्यू होती, 68 के बाद 69 या 70 या 71 आप निकाल रहे होते, तब भी आपके पास लीप ईयर फाइव ही होते। मैं ये कहना चाह रहा हूं कि मतलब जो लास्ट इसका जो लीप वैल्यू है ना वो 68 है, ये समझना आप इस चीज को। मैं ये समझाना चाह रहा हूँ कि लास्ट वैल्यू जो है ना वो लीप ईयर की ये 68 है, इसके बाद वैल्यूज कितनी भी बढ़ जाए लेकिन लीप ईयर की वैल्यू जो है फाइव ही रहेगी। समझ रहे हो? ये वाला कंसेप्ट मैं इसलिए समझा रहा हूँ, एक बार आप थोड़ा सा रफली समझो मेरी बात को। आप कहोगे सर बीच में क्या रामायण लेके आए, नहीं इंपॉर्टेंट है देखना। जो हंड्रेड ईयर्स होते हैं ना शुरुआत वाले, उसमें लीप ईयर पता करने के लिए फोर से अगर आप डिवाइड करोगे, फोर टू ज़ा एट, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव निकल के आएगा। लेकिन हंड्रेड ईयर्स के अंदर ट्वेंटी फोर ही लीप ईयर होते हैं, समझ रहे हो मेरी बात? ट्वेंटी फोर लीप ईयर होते हैं इसके ना, और सेवेंटी सिक्स जनरल ईयर होते हैं। आप कहोगे सर ऐसा कैसे? ऐसा इसलिए क्योंकि लास्ट जो लीप ईयर तक पहुंचते हैं ना अपन, तो नाइन्टी सेवन तक ही हो जाते हैं आपके twenty four leap years. Twenty, ninety seven years तक ही आपके ट्वेंटी फोर लीप ईयर्स हो जाते हैं, इसलिए हम आगे वाला काउंट नहीं करते उसमें, समझ रहे हो? तो ये फंडा इसलिए समझा रहा हूँ कि अगर वैल्यूज कई बार बड़ी भी आ जाए ना तो एक बार आप थोड़ा सा उसको ध्यान लगा के सोचना, उसकी जो लास्ट वैल्यू है वो लीप ईयर है या नहीं है, इस तरीके से। ठीक है, हटा दूं इस वाली वैल्यू को, समझ में आ गया होगा ये क्या समझाना चाह रहे हैं अपन। चलो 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 इसको हटा देते हैं वापस से। तो स्टूडेंट्स क्या चल रहा है आपका सिलेबस वगैरह, कहाँ कहाँ से जुड़े हुए हो, कुछ तो बताया करो यार कमेंट्स में, पता ही नहीं लगता कौन कौन देख रहा है कौन कौन नहीं देख रहा, किसी के लिए हेल्पफुल हो भी रहा है कुछ या नहीं हो रहा है, या अपन ऐसे ही गला फाड़ रहे हैं। चलिए हाँ, ट्वेंटी ईयर्स हो गया। अब ट्वेंटी ईयर्स के अंदर अगर मैंने लीप ईयर में कन्वर्ट किए तो फाइव तो मेरे पास लीप ईयर निकल के आ गए, प्लस ट्वेंटी में से फाइव गए तो कितने बचे, फिफ्टीन आपके पास जनरल ईयर निकल कर आ गए। बताओ समझ में आया क्या? हाँ सर आ गया। अब मुझे इनके ऑड डेज निकालने हैं, कैसे निकालूंगा भाई? लीप ईयर को मल्टीप्लाई बाय टू करते हैं, जनरल को मल्टीप्लाई बाय वन करते हैं। फाइव टू ज़ा टेन, sir fifteen, ten, twenty, twenty five odd days हो गए। इसको डिवाइड बाय सेवन करें, कर दो सर, बचेगा कितना, सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन से जाएगा तो कितना बचेगा, फाइव में से बन गया फोर ऑड डेज बचेंगे, फोर ऑड डेज बचेंगे। चलिए ठीक है सर, ये स्टार बना के अपन ने इसको ऑड डे बना दिया। ठीक है, आगे देखो आगे देखो आगे देखो आगे देखो आगे। हाँ भाई, अब क्या करना है आपको, 68 तक हो गया, अब आते हैं अपन 69 के ऊपर, लास्ट वाला फंडा आपका ना। तो कौन सा लेना है, कौन सा लेना है, चलो ब्लैक से करते हैं। 1969 में आपकी जो वैल्यूज हैं वो कहाँ कहाँ से शुरू होगी सर? मंडे से शुरू होगी, सॉरी जैन से शुरू होगी, Jan Jan Jan, okay, Jan, Feb, March, April, May, June, July, August, September, October, November. ठीक है भाई, अब देखो, अब सुनो आगे, सुनो आगे क्या है कहानी है आपकी। जैन के अंदर जो है कितने दिन होते हैं सर? 31 होते हैं। पहले तो ये चेक करो 69 आपका जो है वो कौन सा डे है, लीप ईयर है जनरल ईयर है? सर ये जनरल ईयर है, जब 68 लीप है तो उसके बाद जनरल आएगा, फिक्स है, है ना। तो फैब 28 का ही होता है। मार्च आपका कितना होगा? 31, 30, 31, 30, 31, 31, 30, 31 और नवंबर के अंदर 30 होता, बट हमें कितना चूज करना, 16 नवंबर, यानी 16 ही वैल्यूज चाहिए हमें। अब आप इनके ऑड नंबर्स, ऑड डेज लिख दो यहाँ पे, ठीक है। 31 में ऑड डे कितने हुए, 7 से डिवाइड करो और जो बच गए यानी कि 3, यहाँ पर 0, यहाँ पर 3, यहाँ पर 2, यहाँ पर 3, यहाँ पर 2, यहाँ पर 3, यहाँ पर 3, यहाँ पर 2, यहाँ पर 3 और सेवन टू ज़ा फोर्टीन, कितना बचेगा 2। एक बार फिर से चेक लो आप, 31 है तो 3 होना चाहिए, 31 है तो 3 होना चाहिए, 30 है तो 2 होना चाहिए, 31 है तो 3 होना चाहिए, 30 है तो 2 होना चाहिए, 31 है तो 3 होना चाहिए, 31 है तो 3 होना चाहिए, 30 है तो 2 होना चाहिए, 31 है तो 3 होना चाहिए, 16 है तो 2 हो गया। अब आप इनका सम कर दो, सिंपली ऐड कर देते हैं। 3 और 3 कितना हो गया, 6, 3 3 3 कितना हो गया बताओ ये सर, ये हो गया 9, 9 में 2 जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, 9 10 11, 11 के अंदर 2 जोड़ेंगे 11 12 13, 13 और ये 14 15 हो गया। 14 15 में ये 6 जोड़ देते हैं, 14 15 में ये 21 हो जाएगा, 21 में ये 5 जोड़ देते हैं, 26 हो जाएगा। इसको डिवाइड बाय 7 करेंगे हम, कितना हो जाएगा, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, कितना बच गया, 5 ऑड डेज हो गया फाइनली। एक बार फिर से क्रॉस चेक कर लेते हैं इसको ना, 3 3 6 7 8 10 13 16 19 20 21 21 24 25 26, सही है। सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन और 5 ऑड डे हो गया। अब देखो कितने सारे स्टार बना रहा हूँ मैं ऑड डेज के लिए, एक ये रहा, एक ये रहा और एक ये रहा, ठीक है। क्या करें, इन सब ऑड डेज को अपन को सम करना है, टोटल निकालना है ना। आ जाओ नेक्स्ट वाली स्लाइड पर, सही है ना, अपने 16 नवंबर तक ही लेना था, 16 नवंबर, ओके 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 डन। मैं लिख रहा हूँ अब टोटल ऑड डेज, ठीक है, टोटल ऑड डेज एक तो 1 है।
वन के बाद फोर हो गया, फोर के बाद फाइव हो गया, सही है ना, वन फोर और फाइव, ठीक है, टेन ऑड डेज हो गए ये। इसको सेवन से डिवाइड करेंगे कितना बचेगा, सेवन वन जा सेवन, कितना बचा, three odd days. Three odd days का मतलब हो गया थर्सडे के बाद से काउंट करो थर्ड नंबर तक। थर्सडे के बाद क्या आता है भाई, फ्राइडे, सैटरडे और संडे। आज तो संडे है क्या, नवंबर 1969 को क्या हो जाएगा आपका, संडे हो जाएगा, संडे हो जाएगा। बताओ क्या समझ में नहीं आया, क्लियर है यहाँ तक अच्छे से? ये थ्री है, ये और ओ है ये ना, इसको थर्टी में समझ लेना। ये थ्री ऑड डेज निकल गए हमारे पास और सिक्सटीन नवंबर 1969 को अपने काउंट करके फ्राइडे, सैटरडे और संडे घोषित कर दिया। क्लियर है यहाँ तक? ये कंप्लीट होता है आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्थ।